Namaskar Doston, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel व्रत त्योहार टोटके। मैं हूं आपके साथ रिमझिम शर्मा। दोस्तों, मां लक्ष्मी की कृपा किसे नहीं चाहिए होती है। परिवार में सुख, शांति, समृद्धि के लिए कौन नहीं चाहता कि मां लक्ष्मी की कृपा उन पर बरसती रहे। मां लक्ष्मी जहां वास करती हैं उस परिवार में कभी भी गृह कलेश नहीं होता, लड़ाई झगड़े नहीं होते, परिवार के लोग खूब अच्छे से खुशहाली से जीवन व्यतीत करते हैं। नौकरी में, व्यवसाय में, हर जगह जहां भी आप हाथ डालें आपको तरक्की ही हाथ लगती है, अगर मां लक्ष्मी की कृपा आप पर और आपके परिवार पर है तो। लेकिन अगर मां लक्ष्मी की कृपा नहीं है तो हम ऐसा चाहते हैं कि मां लक्ष्मी अपनी कृपा हम पर जरूर बरसाए। तो ऐसे में आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के कुछ अचूक उपाय, कुछ ऐसे टोटके जो आप अगर अपनाते हैं तो जीवन में मां लक्ष्मी की हमेशा कृपा बरसती रहती है। घर में लड़ाई झगड़े, दुख दारिद्रता बिल्कुल खत्म हो जाता है और हमेशा वृद्धि होती है सुख, सौभाग्य और समृद्धि की। तो वीडियो जरूर देखें, अंत तक देखें। बहुत अच्छे उपाय मैं आपके लिए लेकर आई हूं इस वीडियो में, जिससे आपको जरूर फायदा होगा। वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक करें। इसी तरह की महत्वपूर्ण जानकारियां दोस्तों मैं आपके लिए हर रोज लेकर आती हूं। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है आपने तो ऐसे ही वीडियोस के लिए सब्सक्राइब भी जरूर करें। नोटिफिकेशन के लिए बेल बटन जरूर दबाएं। दोस्तों, मां लक्ष्मी की विशेष पूजा आराधना का सबसे अच्छा दिन शुक्रवार को माना गया है। अगर धन प्राप्ति की कामना से किसी भी तरह के उपाय आप शुक्रवार को करते हैं तो मां लक्ष्मी प्रसन्न होकर आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी करती हैं। ज्योतिष शास्त्र में बहुत से उपाय इतने चमत्कारी बताए गए हैं जिनको करने वाले व्यक्ति के जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होती है। तो अगर आपकी भी धन प्राप्ति की इच्छा है तो आप शुक्रवार के दिन इन उपायों को एक बार जरूर आजमा कर देखें। शुक्रवार के दिन धन प्राप्ति के लिए पूजा स्थल में लक्ष्मी जी की आपको स्थापना करनी चाहिए। आप चाहे तो फोटो कर सकते हैं, प्रतिमा कर सकते हैं, और अगर पहले से माता लक्ष्मी पूजा स्थल पर मौजूद हो तो आपको शुक्रवार के दिन गाय के घी का दो मुंह वाला दीपक जलाना चाहिए। ऐसा करने से घर में धन की आवक बढ़ जाती है और धन की कभी कमी नहीं होती।
माता लक्ष्मी को ऐसा माना गया है कि जो इत्र है वो बहुत पसंद होता है, तो माता लक्ष्मी की तस्वीर या मूर्ति घर में है तो शुक्रवार के दिन आपको मिल सके तो मोगरे का इत्र अर्पित उन्हें करें। अगर केवड़े का इत्र मिल जाता है वो अर्पित करें। केवड़े के इत्र अर्पित करने से ऐसा माना गया है मानसिक शांति की प्राप्ति होती है और आपको कभी भी जीवन में धन की कमी की वजह से मानसिक परेशानी नहीं होती। शुक्रवार के दिन अगर माता लक्ष्मी को आप चंदन का इत्र चढ़ाते हैं तो आपके भाग्य में वृद्धि होती है। आप जिस भी काम में हाथ डालेंगे वहीं से धन वर्षा होने लगेगी। मां लक्ष्मी आप पर प्रसन्न होती हैं। कोई भी शादीशुदा महिला दंपति माता लक्ष्मी की कृपा चाहता है, दाम्पत्य जीवन में हर तरह की खुशहाली चाहता है, समृद्धि चाहता है, तो शुक्रवार के दिन मां लक्ष्मी के मंदिर में जाकर 16 श्रृंगार की सामग्री अर्पित करनी चाहिए। ऐसा करने से दाम्पत्य जीवन में कभी भी धन की वजह से कोई परेशानी नहीं आती। दाम्पत्य जीवन प्रेम भरा हो जाता है और दंपति हमेशा पैसे के लिहाज से समृद्ध रहते हैं। मां लक्ष्मी की प्राप्ति का एक अचूक उपाय मैं आपको बता रही हूं। आपको इस उपाय में करना है, हर शुक्रवार को आपको 1 किलो अगर हो सके तो बराबर मात्रा चाहिए, जितना आप आटा लेंगे उतना ही गुड़ और दोनों को मिला करके आपको रोटियां बना लेनी है। गुड़ की रोटियां, मीठी रोटियां आपको तैयार करनी है और आपको हर शुक्रवार को ऐसा कर गाय को खिलाना है। माता लक्ष्मी की असीम कृपा होती है ऐसा करने से और जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होती, धन लगातार घर में बढ़ता जाता है। शुक्रवार के दिन 11 छोटे नारियल लेकर उसको एक पीले कपड़े में बांधकर घर की रसोई के दिशा कौन सी होनी चाहिए, पूर्व दिशा के कोने में बांध देना चाहिए। ऐसा करने से माना जाता है उस घर में कभी भी अन्न धन की कमी नहीं होती। 11 छोटे छोटे आप नारियल ले सकते हैं, पीले कपड़े में बांधकर रसोई में पूर्व दिशा में आपको कोने में बांधकर लटका देना है। माता laxmi ko prasann karne के, उनकी प्राप्ति के एक अचूक उपाय मैं आपको और बता देती हूँ। इस उपाय में आपको करना क्या है, शुक्रवार को पीले कपड़े में 5 कौड़ियां और थोड़ी सी केसर चांदी के सिक्के के साथ, एक चांदी का सिक्का अगर घर में मौजूद है उसके साथ बांधकर तिजोरी में या जहां पर भी आप अलमीरा में पैसे रखते हैं उसके साथ रख दें। वहां पर हल्दी की कुछ गांठें भी रख दें। आप देखेंगे आप इन चीज़ों को जैसे ही रखते हैं पैसों वाली जगह पर, वहां से पैसे कभी खत्म नहीं होंगे। इसका असर आपको कुछ ही दिनों में दिखने लगेगा।
दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि धन से धन बढ़ता है, तो अपनी तिजोरी में आपको करना क्या है, इस उपाय में 10 के लगभग 100 से ज्यादा नोट आपको रखने हैं। जेब में हमेशा कुछ सिक्के रखें, खुद को धनवान मानना शुरू कर दें। उसी तरह के कपड़े पहने और आप जो भी खरीदना चाहते हैं उसके बारे में कल्पना करें। ऐसा माना जाता है कि जो आप सोचते हैं वही आपके साथ होता है, तो ऐसा कभी नहीं करना चाहिए कि खुद को गरीब समझना चाहिए। हमेशा ये कोशिश करनी चाहिए मन में ये समझने की कि मेरे पास इतना दिया है भगवान ने कि मैं बहुत खुश हूँ, मुझे और पैसे भगवान देंगे। तो हमेशा आपके मन में विचार जो हैं वो ऐसे आने चाहिए कि आप खुश हैं, माता लक्ष्मी की कृपा आप पर है और माता लक्ष्मी हमेशा आपके साथ बनी रहती हैं। इसका मतलब यह है कि सोच आपको हमेशा सकारात्मक रखनी चाहिए। हम सभी जानते हैं माता लक्ष्मी साफ और सफाई बहुत ज़्यादा पसंद करती हैं, तो खुद को साफ रखना चाहिए, घर को स्वच्छ रहना चाहिए और मन ही मन माता लक्ष्मी को धन्यवाद देना चाहिए। आप मंदिर जाएं, जो आपके पास है उसके लिए माता लक्ष्मी को धन्यवाद दें और अपनी नई जो इच्छाएं हैं वो भी उनके सामने रखें और पूरी श्रद्धा से उस इच्छा की पूरी होने का आप इंतजार करेंगे। देखेंगे माँ लक्ष्मी एक एक कर जो भी धन संबंधी समस्याएं हैं इस तरह से आप करना शुरू कर दें, खुद को मानना शुरू कर दें कि आपको किसी भी चीज की कमी नहीं है, तो देखिएगा इसी तरह से होगा और माता लक्ष्मी की कृपा हमेशा आप पर बनी रहेगी। दोस्तों, एक और उपाय जो आप अन्य दिन भी रोज भी कर सकते हैं, जिसमें आपको कौवे को, गाय को और कुत्ते को रोटी खिलाना है। कई लोगों के घर में ये नियम होता है कि वो नियम से एक रोटी गाय और कुत्ते के लिए निकालते हैं। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आप भी ऐसा करना शुरू कर दें। इससे भी धन लाभ में जो भी बाधाएं आ रही होती हैं वो दूर होती हैं। तो आप कौवे को, गाय को, कुत्ते को प्रतिदिन रोटी खिलाएं। शनिवार को कोशिश करें कि अगर काला कुत्ता मिल जाता है उसे सरसों तेल से चुपड़ी हुई एक रोटी जरूर खिलाएं। दोस्तों, धन प्राप्ति का एक और उपाय है जो गुरुवार का है, जिसमें आपको गुरुवार के दिन पीपल में जल चढ़ाना चाहिए। माथे पर केसर का तिलक लगाकर आप पीपल में जल अर्पित करें। ऐसा करने से भी धन लाभ होता है। जो भी धन लाभ में आपकी परेशानियां हो रही हैं, बाधाएं आ रही हैं, वो समाप्त हो जाती हैं। शनिवार के दिन ही आपको पीपल वृक्ष के नीचे घी का एक दीपक जलाना चाहिए। ऐसा करने से भी धन लाभ के, आय के स्रोत बढ़ते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपको मां लक्ष्मी के कुछ अचूक उपाय बताए हैं। ये ऐसे उपाय हैं जो आप शुक्रवार को करेंगे, अन्य दिनों में भी करें, और ऐसा करने से आप देखेंगे जीवन में धन संबंधी जो समस्याएं हैं वो मां लक्ष्मी दूर करेंगी।
तो दोस्तों, मैंने आपको छोटे-छोटे सरल ये जो उपाय बताए हैं ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होंगे। आप इनको करें और उसके बाद अपने जीवन में आप फ़ायदा ज़रूर देखेंगे। खुशहाली, सुख समृद्धि आपके परिवार पर बरसती रहेगी। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें, कमेंट कर कुछ अन्य जानकारियां आपको चाहिए वो भी आप मुझसे पूछ सकते हैं। वीडियोस पसंद आ रहे हैं, चैनल पर नए आए हैं तो इसी तरह की जानकारियों के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।